Care and Career School, Playgroup onwards, providing modern education with values for decades. Admission open for all the classes in Misir Pokhra, Madwadi, Dashashwamedh branches in Varanasi.
Banaras में अब कितने कोरोना पॉजिटिव, कितने बढ़े, क्या स्थिति?
Varanasi में पहले नौ कोरोना पॉजिटिव केस थे। आज कई लोगों की सैंपलिंग टेस्ट बी एच यू से प्राप्त हुए हैं। पांच लोगों की सैंपलिंग टेस्ट और पॉजिटिव मिले हैं। कुल मिला के अब बनारस में चौदह पॉजिटिव केसेस मिल चुके हैं। उन चौदह पॉजिटिव केसेस में एक व्यक्ति की डेथ हुई है। बाकी तेरह जो लोग हैं उनमें से पाँच लोग ठीक हो गए हैं और आठ लोग हमारे पास यहाँ पे आइसोलेशन वार्ड में हैं। जो पांच नए केसेज आए हैं उनका सभी का संबंध जमात से ही है। तीन तो जमात के ही लोग हैं, जो सत्ताईस जमात के लोग जिनके नेगेटिव सैंपल पाए गए थे उनकी सेकेंड राउंड की सैंपलिंग हुई थी। उन्हीं सत्ताईस में से तीन लोग पॉजिटिव पाए गए हैं और चौबीस नेगेटिव पाए गए हैं। जो तीन पॉजिटिव हैं उनको आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट करवा दिया है। इसके अलावा भी दो केसेस और पॉजिटिव मिले हैं, उनका भी संबंध जमात के लोगों से है। जो हैदराबाद और कर्नाटक के जमात के लोग हमारे Varanasi में यहाँ पे आए हुए थे, उन्हीं के द्वारा इनके घर में स्टे किया गया था। दो दिन के स्टे के उपरांत वे फिर दूसरी जगह पे रहे। जिनके घर में स्टे किया था उन्हीं में एक उन्नीस साल की उन्नीस साल का बच्चा और एक इक्कीस वर्ष की लड़की, उन दो को पॉजिटिव पाया गया है। तो ये दो पॉजिटिव केस मदनपुरा जो हमारा हॉटस्पॉट एरिया है उसी के बफर जोन में पांडे हवेली से बिलोंग करता है। ये दो केस और तीन केस जमातियों के नेगेटिव टू पॉजिटिव कन्वर्जन के, ये पांच केस नए ऐड हुए हैं। लेकिन इसके साथ ही तीन ऐसे भी केसेस हैं जो पहले पॉजिटिव थे और आज उनकी सेकंड नेगेटिव रिपोर्ट आ चुकी है। तो पहले से जो केसेस यहाँ पे थे उनको और वर्तमान के केसेस को मिलाते हुए अब तक चौदह पॉजिटिव केस आए, एक की डेथ हुई है, पांच लोग हैं जो पॉजिटिव से नेगेटिव हो चुके हैं और आठ लोग हैं जो आइसोलेशन वार्ड में हमारे यहाँ एडमिट है।
सर, हॉटस्पॉट की बात करें तो कितने हॉटस्पॉट अब बढ़ के हो गए हैं? बफर जोन जो उसको एक्सटेंड किया जा रहा है वो कितने हो गए हैं?
Varanasi में अब तक चार हॉटस्पॉट एरियाज थे, उन्हीं के बफर जोन कल से बनाए गए थे और उनको आज एक्सटेंशन किया जा रहा था। लेकिन आज जो पांच केसेस मिले हैं उनमें एक केस एक नक्खी घाट एरिया का है। वो नक्खी घाट के एरिया को अब पांचवा हॉटस्पॉट और बफर जोन बनाना पड़ रहा है। उसका कार्य चालू है, शाम तक उसको भी हॉटस्पॉट और बफर जोन बना दिया जाएगा। उसको मिला दें तो Varanasi में अब कुल पांच हॉटस्पॉट हो जाएंगे।
सर, बार बार आपने हिदायत दी थी, लोगों से अपील भी की थी और एक उनको कड़े शब्दों में बोला था कि आके वो चेकअप कराएं, या इस तरह के जो लोग अभी मिल रहे हैं, जैसे दो केस अभी मिले हैं, तो क्या इनके ऊपर भी कोई कार्रवाई होगी कि ये लोग बिफोर उस समय आ गए थे?
ये जो दोनों केसेस हैं ये बाकायदा जब पॉजिटिव केसेस मिले थे उन्हीं की कॉन्टैक्ट हिस्ट्री ट्रेसिंग होती है। जो भी पॉजिटिव केस हैं वो कहाँ रुके थे, किन के संपर्क में रहे थे, उन सब की कॉन्टैक्ट हिस्ट्री ट्रेसिंग से ही ये लोग आइडेंटिफाई हुए थे और ऐसे एक सौ बयासी लोग थे जो अलग अलग पॉजिटिव लोगों के संपर्क में आए थे। अधिकतर की सैंपलिंग हो चुकी है, उनके रिजल्ट अलग अलग टाइम में सबमिट हुए थे। काफ़ी लोगों के रिजल्ट इसमें नेगेटिव भी आए हैं। ये कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के माध्यम से ही सारे सैंपल जमा हुए थे और इनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जब से हुई थी और जब से सैंपल हुए थे तब से इनके घर भी सील्ड ही थे। तो ये वो है जो पुलिस के और स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आइडेंटिफाई करके बाकायदा सैंपलिंग जिनकी करवाई गई थी। ये अन्य प्रकार के लोग नहीं हैं, जैसे फॉरेन रिटर्न होते हैं या अन्य प्रदेश से रिटर्न होते हैं जिनको हमें नोटिस दे के बुलवाना पड़ा था। ये कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग वाले लोग हैं। इसके अलावा बाकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग रिपोर्ट भी कुछ आनी बाकी है और वो रिपोर्ट जैसे जैसे आएंगी वैसी ही स्थिति क्लियर हो पाएगी कि इन सारे लोगों से जिनने जिनका भी कॉन्टैक्ट हुआ था उन सारे के बारे में क्या कवरेज है।
सर, दो बच्चे भी हैं तो एक ही घर के, उनके पास।
एक घर के दो बच्चे हैं, एक उन्नीस वर्षीय लड़का है, एक इक्कीस वर्षीय लड़की है। जमात की पांच महिलाएं जो आंध्रा की और कर्नाटक की हैं वो ऑलरेडी हमारे जमात के ग्रुप में यहाँ पे रुकी हुई हैं। उनकी जो सैंपलिंग है वो नेगेटिव पाई गई है, परंतु वो अलग अलग घरों में रुकी थी और ये बात है दस से पंद्रह मार्च के बीच की। तो तीन अलग अलग घरों में जहाँ रुकी थी उनकी सैंपलिंग हुई थी। ये उनमें से ही एक घर है जिनके सत्ताईस अट्ठाईस लोगों की सैंपलिंग हुई थी और उस पूरे घर में केवल इन दो बच्चों के सैंपल हैं वो पॉजिटिव आए हैं, बाकी सबके नेगेटिव हैं। तो इनको सारे लोगों को आइसोलेशन वार्ड में दीनदयाल हॉस्पिटल में ट्रांसफ़र करवा दिया गया है।
Thank you sir.
Sarthak surgical centre, जहां अत्याधुनिक लिथोट्रिप्सी मशीन द्वारा गुर्दे की पथरी का बिना ऑपरेशन के सफल इलाज। एक ही छत के नीचे सारी सुविधाओं के साथ एक संपूर्ण हॉस्पिटल। एकता चौराहा, पहाड़िया, Varanasi.